अगर आपको भी हसे जादा मुबाइल फोन का उप्योग करने का आदत है तो जान ले जीहां दरसल मुबाइल फोन से निकलने वाली विकिर ने आपकी सेहत को कई तरह से नुकसान पहुचाने में सक्षम है इतना ही नहीं यहां आपको कई तरह की बिमारियों को सिकार बना सकता है तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि इसके अधिक प्रयोग से आपकी तरह से अ का शरंका बढ़ जाती है और आप असानी से कैंसर के सिकार हो सकते हैं ठीक इसी तरह अगर आप रात के समय मोबाइल को अपने सरीर में सटा कर या सीने में रख कर सोते हैं तो यहां आदत आपके लिए बेहद ही खतरनाक ही नहीं जानलेवा भी हो सकता है इसके अलावा इसक के प्रभाव के चलते ब्रेन में ट्यूमर हो सकता है मोबाइल फोन से निकलने वाले इलेक्ट्रो मैगनेटिक विकिर्णों से आपको डियने तथा छती ग्रस्त हो सकता है इसके अलावा इसका अधिक इस्तमाल आपको मांसिक रोग भी बना सकता है तनाव और डिप्रेशन क के कारण में एक प्रमुक कारण मोबाइल फोन से निकलने वाले रेडियेसन के खतरणाक प्रभाव भी हैं यहां आपके दिमाग की को सिकाओ को संकुचित करती है जिससे आपके ब्रेंड में ऑक्सिजन कि सही माधरा नहीं पहुंच पाती मोबाइल फोन के हानिकारक विकिरन न केवल कैंसर जैसी विमारी को जन्म देता है बलकि या डाबिटीज और हिर्दय रोग की संभावना को भी कई गुना बढ़ा देता है मोबाइल फोन का ज़रूरी और सिमित इस्तमाल ही इलेक्रो मैगनेटिक विकिरनों के दुष प्रभाव को कम कर सकता है इसके अलावा इसको अपने सरीर से सटाक न रखते हुए पर्स में या फिर अन्यस्थान पर रखना ज्यादा सहीं होगा यही नहीं इसका ज़्यादा इस्तमाल आपकी आखों को भी काफी डेमेज कर सकता है बलकि आप अंधे पन के भी सिखार हो सकते हैं तो इसलिए मोबाइल फोन का इस्तमाल उतना ही करें जितनी आपकी ज़रूरत है तो ऐसे ही हम आपके लिए रोचक जानकारिया लाते रहेंगे तब तक लिए देखते रही है न्यूस्प्लेश्ट इवन आपके हग की बात झार कि झाल कि तो आपके हम आपके लिए की जानकारिया रहें न्यूस्प्लेश्ट रहें जब बाते हैं जाल कि विए रहें ओम के तो और रहें इन देखते हैं झाल झाल